Hi friends, myself Manoj Gurjar. You are most welcome to our YouTube channel medcom study. Today we will discuss heme synthesis. आज हम पढ़ने वाले हैं Heme synthesis के बारे में। Heme synthesis की यदि बात करें तो हेम होता है क्या? ये क्या पोरफायरिन कंटेनिंग कंपाउंड होता है। हेम जो होता है ये क्या है? पोरफायरिन रिंग मिलती है इसकी स्ट्रक्चर में, पोरफायरिन कंटेनिंग कंपाउंड होता है। Heme synthesis की यदि साइट की यदि बात करें तो साइट है इसकी liver and erythroid cell. Erythroid precursor जो सेल होती हैं और लिवर है वहाँ पे क्या Heme synthesis होती है। इसके अलावा यदि हम बात करें एंजाइम्स कहाँ होते हैं, इसके माइटोकॉन्ड्रिया में और साइटोसोल्स में प्रेजेंट होते हैं। तो Heme synthesis तो होता है लिवर में और एरिथ्रोइड प्रीकर्सर सेल में, और इसके एंजाइम कहाँ मिलेंगे? माइटोकॉन्ड्रिया में और साइटोसोल में। स्टेप्स की यदि बात करें तो फर्स्ट स्टेप इसमें होता है सिंथेसिस ऑफ पीबीजी। पीबीजी क्या है? पोर्फोबिलिनोजन। पोर्फोबिलिनोजन की सिंथेसिस होगी। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा? पीबीजी जो है वो कन्वर्ट होगा किसमें? यूरोपोरफायरिनोजन में। पोर्फोबिलिनोजन जो है वो कन्वर्ट होता है यूरोपोरफायरिनोजन में। Then यूरोपोरफायरिन, यूरोपोरफायरिनोजन जो है वो कन्वर्ट होता है प्रोटोपोरफायरिन में, और प्रोटोपोरफायरिन जब बन जाएगा तो उसमें क्या होगा? आयरन इनकॉर्पोरेट होता है, ठीक है, आयरन का इनकॉर्पोरेशन होगा प्रोटोपोरफायरिन में, और क्या है? Heme synthesis होती है। तो टोटल कितने स्टेप है इसमें? चार स्टेप में। Synthesis of PBG, then PBG convert होता है किसमें? यूरोपोरफायरिनोजन में। फिर यूरोपोरफायरिन, यूरोपोरफायरिनोजन कन्वर्ट होगा प्रोटोपोरफायरिन में, और प्रोटोपोरफायरिन में आयरन के इनकॉर्पोरेशन से किसकी? हेम की सिंथेसिस होती है। अब यदि हम देखते हैं इसका Heme synthesis का पाथवे, Heme synthesis के यदि पाथवे की बात करें तो इसके पाथवे की एक ट्रिक है, some great doctors palpate heart under cover produce pure haem. Some great doctor palpate heart under cover produce pure haem. देखो एस फोर तो होगा सक्सिनाइल कोएंजाइम ए और G four glycine. Succinyl coenzyme A और ग्लाइसिन कंडेंस होते हैं और क्या बनाते हैं? ये बनाते हैं del amino levulinic acid. Succinyl coenzyme A और ग्लाइसिन जो आपस में कंडेंसेशन रिएक्शन करेंगे क्या बनाएंगे? डेल अमीनो लेवुलिनिक एसिड बनाते हैं। कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में? एएलए सिंथेज एंजाइम की प्रेजेंस में। एएलए सिंथेज जो एंजाइम है पीएलपी डिपेंडेंट होता है, पायरिडॉक्सल फॉस्फेट डिपेंडेंट एंजाइम होता है, ये रेट लिमिटिंग एंजाइम है, और जो ये स्टेप है ये रेट लिमिटिंग स्टेप है। इस जो रिएक्शन है सक्सिनिल कोएंजाइम और ग्लाइसिन के कंडेंसेशन, कंडेंसेशन से डेल अमीनो लेवुलिनिक एसिड बनता है। इस रिएक्शन में सी ओ टू रिलीज होता है, सल्फाइड्रिल, सल्फाइड्रिल, सल्फाइड्रिल ग्रुप रिलीज होगा और कोएंजाइम ए क्या है? रिलीज होता है। कोएंजाइम ए, सल्फाइड्रिल ग्रुप और सल्फाइड्रिल ग्रुप और सी ओ टू क्या हो जाते हैं? स्प्लिट होते हैं, और क्या बन गया? डेल अमीनो लेवुलिनिक एसिड बन गया एएलए सिंथेज एंजाइम की प्रेजेंस में। अब डेल अमीनो लेवुलिनिक एसिड, इसके दो मॉलिक्यूल आपस में कंडेंसेशन रिएक्शन करेंगे और क्या बनाएंगे? पीबीजी बनाएंगे, पोर्फोबिलिनोजन बनाते हैं। कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है? ALA dehydratase enzyme. ALA dehydratase enzyme क्या करेगा? डेल अमीनो लेवुलिनिक एसिड से, Del amino levulinic acid से क्या बनाएगा? पीबीजी बना देगा। ये जो एंजाइम है जिंक कंटेनिंग एंजाइम होता है। इस स्टेप में क्या है? वाटर जो है क्या है? स्प्लिट होता है। एएलए डिहाइड्रेटेज जो एंजाइम है ये क्या है? इनहिबिट होता है किसके द्वारा? लेड इसे इनहिबिट कर देता है। ठीक है, एएलए डिहाइड्रेटेज एंजाइम को कौन इनहिबिट कर देगा? लेड। नेक्स्ट हम बात करें अब पोर्फोबिलिनोजन जो बना है, इसके चार मॉलिक्यूल क्या होंगे? कंडेंसेशन रिएक्शन करेंगे। चार मॉलिक्यूल मिलके क्या बनाते हैं? एचएमबी बनाते हैं, हाइड्रोक्सी मिथाइल बिलेन बनाते हैं। पोर्फोबिलिनोजन जो है पीबीजी, इससे बनेगा एचएमबी हाइड्रोक्सी मिथाइल बिलेन। कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में? Uroporphyrinogen first synthase. Uroporphyrinogen first synthase enzyme PBG के चार मॉलिक्यूल को आपस में क्या कर देगा? कंडेंस कर देगा और क्या बनाएगा? हाइड्रोक्सी मिथाइल बिलेन बनाता है। ये डीएमिनेशन रिएक्शन होती है, इसमें क्या है? अमोनिया क्या होता है? स्प्लिट होता है। ठीक है, अब हाइड्रोक्सी मिथाइल बिलेन बन गया है, ये इसकी ऐसी कुछ इस टाइप की स्ट्रक्चर होती है। ठीक है, हाइड्रोक्सी मिथाइल बिलेन से क्या बनेगा? यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड बनेगा। हाइड्रोक्सी मिथाइल बिलेन कन्वर्ट हो जाता है यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड में, presence of the uroporphyrinogen third cosynthase enzyme. कौन सा एंजाइम है? यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड कोसिंथेज। ठीक है, ये एचएमबी को यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड में कन्वर्ट कर देगा। अब हम यदि हम इसकी स्ट्रक्चर की बात करें यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड की स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप की होती है। देखो AP, AP, AP and PA, यहाँ पे क्या है? यहाँ पे पीए है, यहाँ पे कन्वर्ट हो गया, सीक्वेंस क्या हो गया? चेंज हो जाता है। देखो AP, AP, AP and PA, यहाँ पे सीक्वेंस चेंज हो गया है। A four acetate side chain होती है और पी फोर होता है प्रोपियोनेट साइड चेन। ये स्ट्रक्चर है यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड की। अब यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? कॉप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड में। कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में? यूरोपोरफायरिनोजन डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम की प्रेजेंस में। CO2 क्या होगा? रिलीज होगा। यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड को कन्वर्ट कर देता है कॉप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड में यूरोपोरफायरिनोजन डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा? कॉप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड कन्वर्ट होता कन्वर्ट होगा किसमें? प्रोटोपोरफायरिनोजन नाइन में। कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है? कॉप्रोपोरफायरिनोजन ऑक्सीडेज एंजाइम की प्रेजेंस में। कॉप्रोपोरफायरिनोजन ऑक्सी कॉप्रोपोरफायरिनोजन ऑक्सीडेज जो एंजाइम है ये कॉप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड को कन्वर्ट कर देगा प्रोटोपोरफायरिनोजन नाइन में। इस रिएक्शन में क्या है? ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होता है, CO2 निकलती है। अब प्रोटोपोरफायरिनोजन नाइन जो है इसे प्रोटोपोरफायरिनोजन ऑक्सीडेज एंजाइम प्रोटोपोरफायरिन में कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, प्रोटोपोरफायरिन बन गया। अब प्रोटोपोरफायरिन में किसका इनकॉर्पोरेशन होता है? आयरन का इनकॉर्पोरेशन होता है। प्रोटोपोरफायरिन में क्या होगा? आयरन का इनकॉर्पोरेशन होता है। फेरोचिलेटेज एंजाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है और Heme synthesis होती है। देखो यहाँ पे जो ये रिएक्शन हुई थी, देखो ये यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड स्ट्रक्चर देखो, यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड इससे बना था कॉप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड, ठीक है। तो इसमें क्या चेंज हुआ, इसमें चेंज ये होता है कि जो एसीटेट साइड चेन थी, एसीटेट साइड चेन थी एक तो, ठीक है, एसीटेट की जगह क्या आ जाएगा यहाँ पे, मेथिल ग्रुप आ जाएगा। यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड में तो एसीटेट ग्रुप था, जबकि कॉप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड में क्या है, मेथिल ग्रुप आ जाता है, मिथाइल ग्रुप आ जाता है इसकी स्ट्रक्चर में, ठीक है। कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है, यूरोपोरफायरिनोजन डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। अब कॉप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड से जब प्रोटोपोरफायरिनोजन नाइन बनेगा तो क्या होगा, प्रोपियोनेट जो साइड चेन है दो, दो पोजीशन पे, दो पोजीशन पे प्रोपियोनेट साइड चेन की जगह क्या आ जाएगा, विनाइल ग्रुप आ जाएगा। देख तो एक तो यहाँ आ जाता है, एक यहाँ पे आ जाएगा। टू पोजीशन पे प्रोपियोनेट साइड चेन की जगह क्या आ जाएगा, विनाइल ग्रुप आ जाता है, किसमें, प्रोटोपोरफायरिनोजन नाइन में, ठीक है। प्रोटोपोरफायरिनोजन नाइन से बनेगा प्रोटोपोरफायरिन, कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में, प्रोटोपोरफायरिनोजन ऑक्सीडेज एंजाइम की प्रेजेंस में। प्रोटोपोरफायरिन में आयरन का क्या होगा, इनकॉर्पोरेशन होगा, फेरोचिलेटेड एंजाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है और Heme synthesis होता है। ये हो गया Heme synthesis का पाथवे। मैं आगे इसे समराइज कराऊं, देखो S for succinyl coenzyme A, G for glycine, ये दोनों मिलके बनाते हैं डेल अमीनो लेविलिनिक एसिड, ठीक है। डी फोर डॉक्टर्स में D four del amino levulinic, del amino levulinic acid बना दिया। E L A synthase enzyme presence में रिएक्शन होती है, ये रेट लिमिटिंग एंजाइम है, पीएलपी डिपेंडेंट एंजाइम होता है। अब डेल अमीनो लेविलिनिक एसिड, इससे बनता है पीवीजी, एएलए डिहाइड्रेटेज एंजाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। पालपेट में P four PVG. Next H four है हाइड्रोक्सी मिथाइल बिलेन, पीवीजी से बनेगा H, H M B hydroxy methyl bilin. कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है, यूरोपोरफायरिनोजन फर्स्ट सिंथेज एंजाइम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। अब एच एम बी से बनेगा क्या, यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड, इसमें कौन सा एंजाइम इन्वॉल्व होता है, यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड को सिंथेज एंजाइम इन्वॉल्व होता है। यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड कन्वर्ट होता है कॉप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड में, वो कन्वर्ट होगा प्रोटोपोरफायरिनोजन नाइन में, then protoporphyrin बनता है, उसमें आयरन का इनकॉर्पोरेशन होता है और Heme synthesis हो जाती है। अब हम बात करें कुछ डिफेक्ट्स की। एएलए सिंथेज एंजाइम में यदि डिफेक्ट होगा, एएलए सिंथेज एंजाइम में डिफेक्ट से होता है एक्स लिंक्ड सिडेरोब्लास्टिक एनीमिया डिसऑर्डर हो जाएगा। एएलए डिहाइड्रेटेज एंजाइम इसे लेड इनहिबिट कर देता है, इस एंजाइम की यदि डेफिशिएंसी होगी तो हो जाता है प्लम्बोपोरफायरिया डोज पोरफायरिया। क्या बोलते हैं, प्लम्बोपोरफायरिया डोज पोरफायरिया हो जाता है एएलए डिहाइड्रेटेज एंजाइम में डिफेक्ट से। नेक्स्ट एंजाइम है यूरोपोरफायरिनोजन फर्स्ट सिंथेज, इस एंजाइम में डिफेक्ट होता है तो होता है एआईपी, एक्यूट इंटरमिटेंट पोरफायरिया, ठीक है। यूरोपोरफायरिनोजन फर्स्ट सिंथेज एंजाइम की यदि डेफिशिएंसी हो जाएगी तो क्या कौन सा डिसऑर्डर होगा, acute intermittent porphyria. Next uroporphyrinogen third cosynthase enzyme में यदि डिफेक्ट हो गया तो इससे होता है कॉन्जेनाइटल एरिथ्रोपोएटिक पोरफायरियाज, ठीक है। कॉन्जेनाइटल एरिथ्रोपोएटिक पोरफायरिया कौन से एंजाइम में डिफेक्ट से होता है, यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड कोसिंथेज एंजाइम में डिफेक्ट से। नेक्स्ट एंजाइम है यूरोपोरफायरिनोजन डीकार्बोक्सिलेज, उस एंजाइम में यदि डिफेक्ट हो गया तो क्या आता है, PCT, porphyria cutanea tarda disorder हो जाएगा।
पोरफायरिया क्यूटिया टार्डा डिसऑर्डर कौन से एंजाइम में डिफेक्ट हो रहा है? यूरोपोरफायरिनोजन डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम में डिफेक्ट हो रहा है। नेक्स्ट कॉप्रोपोरफायरिनोजन ऑक्सीडेज जो एंजाइम है इसमें यदि डिफेक्ट हो जाएगा तो इससे होता है हेरिडाइटरी कॉप्रोपोरफायरिया, ठीक है। नेक्स्ट प्रोटोपोरफायरिनोजन ऑक्सीडेज एंजाइम में यदि डिफेक्ट हो जाता है तो वेरीगेट पोरफायरिया डिजीज हो जाती है, ठीक है। और एक होता है फीरोचिलेटेज एंजाइम, फीरोचिलेटेज एंजाइम में डिफेक्ट होता है तो इससे होता है प्रोटोपोरफायरिया, ठीक है। ये हो गए इसके डिसऑर्डर्स की बात। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके रेगुलेशन की। रेगुलेशन की यदि बात करें तो रेगुलेशन एक तो होता है लिवर में और एक होता है एरिथ्रोइड सेल में। सबसे पहले हम बात करते हैं लिवर में रेगुलेशन की, ठीक है। हिम प्रोडक्शन जो होता है लिवर में, उसके लिए रिक्वायरमेंट होती है हीमोप्रोटीन के फॉर्मेशन की। लिवर में जो रेगुलेशन हो रहा है वो कौन करता है? लिवर में रेगुलेशन करता है del amino levulinic acid synthase enzyme, ठीक है। Del A L A synthase enzyme क्या करता है? रेगुलेट करता है लिवर में हेम सिंथेसिस को। ये जो del A L A synthase enzyme है, ठीक है, हिम और इसका ऑक्सीडाइज जो प्रोडक्ट होता है हेमिन, ठीक है, वो कंट्रोल करेगा इस एंजाइम की एक्टिविटी को। Del A L A synthase enzyme की एक्टिविटी कौन कंट्रोल करता है? ये करता है हिम करेगा या फिर करेगा हेमिन, फिर एक फॉर्म होती है हेमिन, ठीक है। तीन मैकेनिज्म से कंट्रोल करते हैं। एक तो होता है फीडबैक इनहिबिशन कर सकते हैं इसका, दूसरा ए एल ए सिंथेज का रिप्रेशन हो सकता है, तीसरा इसका ट्रांसपोर्ट को क्या कर देंगे, रोक देंगे, inhibition of transport of A L A synthase from cytosol से माइटोकॉन्ड्रिया। साइटोसोल से इसे माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं जाने देंगे, और माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, इसका साइट ऑफ एक्शन है। जब माइटोकॉन्ड्रिया में ये आएगा ही नहीं ए एल ए सिंथेज तो क्या है, रिएक्शन क्या हो जाएगी, इनहिबिट हो जाएगी। ये बात होगी लिवर में रेगुलेशन की। इसके अलावा कुछ ड्रग्स होती हैं जैसे फिनोबार्बिटॉल, इंसेक्टिसाइड और कार्सिनोजन, ये क्या करती हैं, एक्टिविटी बढ़ा देती हैं एएलए सिंथेज एंजाइम की। फिनोबार्बिटोन, इंसेक्टिसाइड और कार्सिनोजन ड्रग क्या करती हैं, एएलए सिंथेज एंजाइम की एक्टिविटी को बढ़ा देती हैं। एरिथ्रोसाइट में, एरिथ्रोइड जो सेल होती है उनमें रेगुलेशन की बात करें, रेगुलेशन एरिथ्रोइड सेल में दो एंजाइम के द्वारा होता है, एक तो है फिरोचिलेटेज एंजाइम, एक है यूरोपोरफायरिनोजन सिंथेज एंजाइम। रेगुलेशन जो होता है एरिथ्रोइड सेल में कौन से एंजाइम कर रहे हैं, फिरोचिलेटेज एंजाइम और यूरोपोरफायरिनोजन सिंथेज एंजाइम। अब हम नेक्स्ट क्या बात करें, सेलुलर अपटेक जो होता है आयरन का, आयरन का सेलुलर जो अपटेक होता है वो भी हिम सिंथेसिस को क्या करता है, इन्फ्लुएंस करता है, प्रभावित करता है, ठीक है। हिम जो होता है हिम वो स्टिमुलेट करेगा ग्लोबिन सिंथेसिस को, हिम स्टिमुलेट करता है ग्लोबिन की सिंथेसिस को, और हिम सिंथेसिस और ग्लोबिन सिंथेसिस जो होती है राइट प्रोपोर्शन में होंगी और फाइनली क्या बना देंगी, हीमोग्लोबिन बना देते हैं, ठीक है। तो एरिथ्रोइड सेल में रेगुलेशन करते हैं यूरोपोरफायरिनोजन सिंथेज और फेरोचिलेटेज एंजाइम, और लिवर में रेगुलेट करता है डीएलईएलए सिंथेज एंजाइम। ये हो गई रेगुलेशन ऑफ हिम सिंथेसिस। इस तरह जो ये टॉपिक है हिम सिंथेसिस क्या कंप्लीट होता है। प्लीज कमेंट करके बताएं आपको ये टॉपिक कैसा लगा। Do share and subscribe my YouTube channel medcom study, bell icon दबाना नहीं भूलें। Thank you for watching.